आज है 6 दिसंबर एंड आज के दिन दो pro kabaddi के मैचेस खेले जाएंगे। पहला मैच का प्रीव्यू कर लिया है, दूसरे मैच की बात की जाए तो दूसरा मुकाबला UP Yoddhas and Haryana Steelers के बीच में खेला जाएगा एंड इस मैच में दोनों टीम्स की क्या Starting 7 रहने वाली है, आइए इस मैच का डिटेल में प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले मैच की इन्फॉर्मेशन पर नजर डाल लेते हैं तो मैच नंबर 9 है जो यहाँ पे UP Yoddhas and Haryana Steelers के बीच में खेला जाएगा रात के 9 बजे the EKA arena by Transstadia Ahmedabad में। दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड पर नजर डाल लिया जाए तो दोनों टीम्स 8 बार भिड़ चुकी है, जहां पे यूपी योद्धास की टीम 3 बार जीती है, हरियाणा स्टीलर्स की टीम 3 बार जीती है एंड 2 बार जो मुकाबला है वो यहाँ पे टाई हुआ है। आज का पहला मुकाबला जो पटना एंड तेलुगु टाइटंस का था उसका भी हेड टू हेड रिकॉर्ड बिल्कुल बराबर चल रहा था एंड को इंसिडेंटली ये भी जो हेड टू हेड रिकॉर्ड है वो यहाँ पे बराबर चल रहा है। लेकिन पिछले क्लास की बात की जाए तो UP Yoddhas and Haryana Steelers की टीम जब पिछले बार भिड़ी थी तो यूपी योद्धास की टीम ने हरियाणा को 40-34 के स्कोर से हराया था, तो यूपी की टीम थोड़ा आगे चल रही है। दोनों टीम्स की Starting 7 की बात कर लिया जाए, यूपी योद्धा से शुरू किया जाए तो आप देख सकते हो Starting 7, जहां पे हमें प्रदीप नरवाल, सुरेंद्र गिल, विजय मलिक, नितिन पनवर, हरेंद्र कुमार, नितेश कुमार एंड सुमित देखने को मिल जाएंगे। देखा जाए तो यहाँ पे प्रदीप नरवाल पिछले बार खेले थे, सब्स्टिट्यूट होके बाहर चले गए, सिर्फ छः ही रेड किए। उम्मीद करते हैं कि इस बार इनको सब्स्टिट्यूट ना किया जाए, इनको पूरा मैच खेलने का मौका मिले। एंड वहीं पे हरियाणा की बात की जाए तो हरियाणा स्टीलर्स की Starting 7 इस तरीके से देखने को मिल सकता है। सिद्धार्थ देसाई, चंद्रन रंजीत, आशीष नरवाल, मोहित नंदल, जयदीप दहिया, राहुल सेतपाल एंड मोहित कालर देखने को मिल जाएंगे। तो ये यहाँ पे हरियाणा स्टीलर्स की Starting 7 रहने वाली है। दोनों ही टीम्स की Starting 7 को कंपेयर कर लिया जाए तो आप देख सकते हो यूपी योद्धास की रेडिंग लाइनअप में देखने को मिल जाएगी प्रदीप, सुरेंद्र गिल एंड विजय मलिक एंड वहीं पे हरियाणा के रेडिंग लाइनअप में देखने को मिल जाएंगे सिद्धार्थ देसाई, चंद्रन रंजीत एंड आशीष नरवाल। देखा जाए तो यहाँ पे यूपी योद्धास का जो रेडिंग लाइनअप है ज़्यादा एक्सपीरियंस है, ज़्यादा अच्छे फॉर्म में है, लेकिन हरियाणा के पास भी ऐसे नाम है जो अच्छे परफॉर्मेंस दिखा सकता है। सिद्धार्थ देसाई अच्छा खेल सकते हैं, चंद्रन रंजीत अच्छा खेल सकते हैं, आशीष नरवाल अच्छा खेल सकते हैं। तो मुझे लगता है कि रेडिंग लाइनअप के मामले में दोनों ही टीम अभी बराबर चल रही है। डिफेंस की बात की जाए तो कवर डिफेंडर्स यूपी योद्धास के पास नितिन पनवर, हरेंद्र कुमार है। सब्स्टिट्यूट में और भी प्लेयर्स का ऑप्शन है, लेकिन ये दो प्लेयर्स मुझे लगते हैं जो खेलेंगे। एंड हरियाणा के पास मोहित एंड जयदीप जैसे कवर डुओ है, तो ऑफकोर्स यहाँ पे कवर डुओ हरियाणा का ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। कॉर्नर की बात की जाए तो यूपी के पास नीतीश कुमार एंड सुमित है, वहीं पे हरियाणा के पास राहुल सेतपाल एंड मोहित कालर है। दोनों टीम्स के कॉर्नर डिफेंडर्स अच्छे फॉर्म में है, तो कॉर्नर बिल्कुल बराबर का चल रहा है। तो एक बहुत ही क्लोज कॉन्टेस्ट हमें देखने को मिल जाएगा दोनों टीम से इस मुकाबले में। अब यहाँ पे उन प्लेयर्स के बारे में बात करते हैं जिन पे नजरें रह सकती है। यूपी योद्धास की बात की जाए तो यूपी योद्धास की टीम से मुझे लगता है कि सुरेंद्र गिल पे सबकी नजरें रहेगी, जहां पे सुरेंद्र गिल ने यू मुंबा के खिलाफ सात रेड पॉइंट स्कोर किया था, अच्छा खेले थे एंड मुझे लगता है कि इस मुकाबले में भी अच्छा खेल सकते हैं। वहीं पे हरियाणा स्टीलर्स की बात की जाए तो हरियाणा स्टीलर्स की टीम से मुझे लगता है कि जयदीप दहिया पे सबकी नजरें रहने वाली है, जहां पे पीके लाइन में इन्होंने 21 मैचेस में 57 पॉइंट स्कोर किया था, तो मुझे लगता है कि इस मुकाबले में अच्छा खेल सकते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं प्रेडिक्शन के बारे में, मेरी क्या प्रेडिक्शन रहने वाली है इस मुकाबले को लेके। मेरा पहला प्रेडिक्शन है कि सुरेंद्र या फिर विजय मलिक में से कोई एक प्लेयर इस मुकाबले में अच्छा खेलेगा। दूसरा प्रेडिक्शन यह है कि ये मुकाबला बहुत ही क्लोज जाने वाला है, एक दो पॉइंट का मार्जिन या फिर टाई भी जा सकता है, टाई होने के कम चांसेस है लेकिन क्लोज मुकाबला जाएगा। एंड तीसरा प्रेडिक्शन यह है कि यूपी योद्धास की टीम ये मुकाबला जीतने वाली है। यूपी योद्धास की टीम अपना पहला मुकाबला यू मुंबा के खिलाफ हारी थी एंड मुझे लगता है कि ये मुकाबला जीत सकती है। एंड मैं आपको बता दूं, Telegram चैनल को आपने ज्वाइन नहीं किया है तो हमारा ऑफिशियल Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। मैच के जितने भी कवरेज होते हैं, जो भी लेटेस्ट अपडेट होते हैं, स्टेट्स होते हैं, सब कुछ यहाँ पे हम Telegram चैनल पे शेयर कर रहे हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको Telegram चैनल का लिंक प्रोवाइड कर देने वाला हूं। एंड आपको क्या लगता है ये मुकाबला कौन सी टीम जीतने वाली है? यूपी योद्धास लगती है तो आप रेड हार्ट कमेंट कर सकते हो एंड अगर आपको लगता है कि हरियाणा की टीम जीतेगी तो आप ब्लू हार्ट कमेंट कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए PKL Season 10 का न्यू पॉइंट्स टेबल आपने नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे match number eight Telugu Titans versus Patna Pirates का मैच प्रीव्यू किया है, वो भी अगर आपको देखना है तो राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.